नमस्ते दोस्तों, मैं yogesh mane आप सबका Ignite Academy में स्वागत करता हूं। दोस्तों, फाइनली सीजीपीडीएम की प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन कल होने वाली है। मैं आशा करता हूं कि आप सभी लोगों की प्रिपरेशन अच्छे से हुई हो। और एक चीज याद रखिए दोस्तों, 100% प्रिपरेशन नाम की कोई चीज नहीं होती। जब जब हम एग्जाम के लिए जाते हैं, ओके, हमें महसूस होता है कि यार ये बच्चा बाकी है, वो बचा हुआ है, राइट। मगर याद रखिए, कभी भी किसी की भी, चाहे वो टॉपर क्यों ना हो, उसकी 100% प्रिपरेशन का फील आना मुश्किल ही होता है। क्लियर? तो हमारी जो प्रिपरेशन हो चुकी है ना, उसी प्रिपरेशन से हमें अब प्री की एग्जामिनेशन निकालनी है। इसके लिए हमारा खुद का 100% कॉन्फिडेंट होना बहुत ही जरूरी है। कॉन्फिडेंस होगा ना तो दो क्वेश्चन जो नहीं बनने वाले थे ऐसे बनेंगे, राइट। आप आराम से चार पांच क्वेश्चंस एक्स्ट्रा करके आ जाओगे। तो आपको उसके बारे में बिल्कुल सोचना नहीं है कि अब मेरी प्रिपरेशन की लेवल क्या है। बस हमें इस चीज का फोकस रखना है कि जितना प्रिपरेशन है उसके ऊपर ही मैं प्री निकाल सकता हूं और लोग निकालते भी हैं। क्लियर? 100% प्रिपरेशन नाम की कोई चीज एग्जिस्ट ही नहीं करती। जितना है उतना सफिशियंट है, राइट, उस पे निकालना है। बस बात एक याद रखिए, जब कभी हमारी एग्जाम नहीं निकलती है ना, तो हमारी गलतियों की वजह से नहीं मिल निकलती है, हमारी सिली मिस्टेक्स की वजह से नहीं निकलती है। उनको अब हमें ठीक करना है, राइट। अब उनका फोकस रहना चाहिए कि नहीं यार, मैं यहां नहीं रुकना चाहिए। जब मैं एग्जाम लिख रहा हूं ना, तो बस ये समझना है कि किस क्वेश्चन को मैं अब अटेम्प्ट करने वाला हूं और किस क्वेश्चन को मैं साइड में रखूंगा, राइट। आपकी रीजनिंग के क्वेश्चन कुछ लंबे हो सकते हैं, पजल्स लंबे हो सकते हैं, क्लियर। तो सोच समझ के उनको हाथ लगाते वक्त लगाना। पहले जो जो थेरोटिकल पोर्शन है ना, उस थेरोटिकल पोर्शन को कंप्लीट करना। जो जो लंबे क्वेश्चन दिखते हैं और लग रहा है कि मैं यहां रुक चुका हूं, आगे नहीं जा रही मेरी गाड़ी, तो छोड़ दीजिए उस क्वेश्चन को, स्किप कर दीजिए, किसी और क्वेश्चन के पास जाइए। कोई क्वेश्चन ईगो पे नहीं आना चाहिए कि इसकी मैंने काफी प्रैक्टिस की है, एग्जाम में बन क्यों नहीं रहा, वो लास्ट में देखेंगे। क्योंकि लास्ट में अब क्या होता है, जब चीजें फ्लो में आ जाती है ना, राइट, तो फ्लो में जब चीजें आ रही है तो जो क्वेश्चन नहीं बनने वाले थे वो भी बन जाते हैं टाइम पे, और फ्लो में चीजें नहीं आ गई, थोड़ा सा डिप्रेशन आ गया एग्जाम के समय उसी दो घंटे में, तो जो क्वेश्चन बनने वाले हैं वो भी नहीं बनेंगे। क्लियर? और एक चीज याद रखना कि समझ लीजिए कि पहले तीन चार पांच छह सात आठ क्वेश्चन डिफिकल्ट आ गए, दस क्वेश्चन का पेपर नहीं है, डेढ़ सौ क्वेश्चन का पेपर है। आप आगे जाइए, बाकी क्वेश्चन आपका इंतजार कर रहे हैं, वहां रुकना नहीं है। जो क्वेश्चन नहीं आ रहा है उसको साइड में रखिए, आगे चले जाइए। लंबे क्वेश्चन से, जो टाइम कंज्यूमिंग क्वेश्चन है, इस एग्जाम में टाइम सबसे बड़ी पैरामीटर है, than your preparation. Clear? आप प्रिपेयर्ड भी 100% हो और समय में सही से क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं कर पाए हो तो दिक्कत है। आपका प्रिपरेशन कम भी है मगर आपने पेपर अच्छे से रीड कर लिया, आप सही क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर पाए और ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन तक आप रीच हो पाए तो आपका सिलेक्शन होने की पूरी पूरी गुंजाइश है। क्लियर? तो आपको इन चीजों को फोकस रखना पड़ेगा कि मुझे कहीं भी स्टक नहीं होना है। पेपर पूरे 2 घंटे पेपर सॉल्व करते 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 आगे बढ़ते रहना है। थ्योरी क्वेश्चंस को पहले निपटा दीजिए, फिर एप्टी रीजनिंग के पीछे दौड़िए, राइट। और कितने क्वेश्चन निगेटिव मार्किंग है, इसको कभी भी नहीं भूलना है। फेंकने की भी एक हद होती है। क्लियर? हमें उन्हीं क्वेश्चन को फेंकना है जहां हमें लगता है कि यार ये मेरा सही हो सकता है, थोड़ा सा कंफ्यूजन है। बिल्कुल जो चीज पता ही नहीं है तुक्के मारे जा रहे हो, ऐसे तुक्के सही नहीं होते हैं। नसीब हमेशा साथ नहीं देता है। क्लियर? तो तुक्के वही लगाइए जहां आपको लगता है कि मेरे क्वेश्चन बन सकते हैं। क्लियर? यहां मेरी पॉसिबिलिटी है कि सही हो सकता है। ओके, प्रोबेबिलिटी है। क्लियर? प्रोबेबिलिटी को अच्छे से समझिए। 90%, 80% प्रोबेबिलिटी हो तो तुक्का मारिए। बिल्कुल 0% प्रोबेबिलिटी है तो भी तुक्के लगाए जा रहे हो तो निगेटिव मार्किंग हो जाएगी। इसीलिए सोच समझ के तुक्के मारने हैं, पहली बात। दूसरी कि रुकना नहीं है, लास्ट तक क्वेश्चन सॉल्व करते रहना है। लंबे क्वेश्चन को टाइम बीइंग के लिए साइड में रखना है। तीसरी बात, दिमाग बिल्कुल शांत रखना है। जब तक दिमाग शांत नहीं रखोगे क्वेश्चंस नहीं अच्छे से बनेंगे, सिली मिस्टेक्स ज्यादा होंगी, राइट। ऑप्शंस रीड करते वक्त कोशिश करिए कि चारों ऑप्शन को रीड किया जाए, क्योंकि बहुत बार क्या होता है जो आपको पहला ऑप्शन है वो सही लगता है, क्लियर, फिर बाद में हो सकता है उससे करेक्ट बाकी वाले भी ऑप्शन हो, तो ऑप्शन को भी थोड़ा सा देखिए, उसके ऊपर भी फोकस रखिए, क्लियर। तो इन मिस्टेक को हमें अवॉइड करना है। सबसे बड़ी कल के टाइम पेपर में दिक्कत आ सकती है वो तो टाइम की ही है, तो लंबे क्वेश्चन से बिल्कुल सोच समझ के हाथ लगाना है, क्लियर। तो मैं यहां रुकता हूं। आप सभी लोगों को ऑल द बेस्ट, अच्छे से पेपर देके आना। कल फिर मैं डिस्कस करूंगा कि पेपर कैसा है क्या है, क्योंकि बाकी बहुत सारे लोगों से फीडबैक आते रहता है, क्लियर। तो अपना 100% देके आइए। पहली बार लाइफ में ऐसे लगना चाहिए कि यार प्रिपरेशन कम था, उससे बेस्ट पेपर गया है, क्लियर। ऐसे नहीं लगना चाहिए यार प्रिपरेशन तो बहुत बढ़िया था मगर पेपर उस तरीके से नहीं गया हो। हमें बिल्कुल कल फीलिंग यही आनी चाहिए कि प्रिपरेशन से बढ़िया पेपर देके आया हूं मैं, राइट। आज की आपकी कोई भी प्रिपरेशन हो, इतना समय बचा नहीं है, अब बस समेटने का समय है, वो सेटिस्फैक्शन का समय है कि थोड़ा ये रिवाइज करूं, वो रिवाइज करूं, वो रिवाइज करूं, राइट। तो अब जितना करना था तो हम कर चुके हैं। चाहे तो आप, कुछ लोगों को आदत होती है कि एग्जाम के पहले तक पढ़ाई करना, कुछ कोई बुरी बात नहीं है, पढ़ते रहो, क्या पता था जो क्वेश्चन पढ़ा है एग्जाम के पहले हो सकता है वही आ जाए, क्लियर। तो कोई दिक्कत नहीं है, अपने सेटिस्फैक्शन के लिए भी कुछ चीजें करनी बिल्कुल चाहिए, मगर बस फील यही आना चाहिए कि लाइफ में ऐसा हुआ है कि कम प्रिपरेशन से बढ़िया पेपर दिया है, क्लियर। हो सकता है आपका बढ़िया प्रिपरेशन भी हो, मगर उसी प्रिपरेशन से भी आपके पेपर देने की लेवल भी बढ़िया होनी चाहिए। सो बी काम, मस्त शांत रहो, अच्छे से पेपर दे के आओ। कल किसी के भी साथ बिल्कुल झगड़ा नहीं करना है। कल के दिन कोई ऑटो से जा रहा है, कैब से जा रहा है, मेट्रो से जा रहा है, ट्रेन से जा रहा है, किसी भी चीज से जा रहे हो अपने सेंटर, किसी से भी झगड़ा नहीं करना है। बोल देना है भाई तू मुझसे बड़ा है, मुझसे समझदार है, अच्छा है, राइट, तो मैं बुरा हूं। जाइए शांत से पेपर देके आइए, अपने आप को बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं करना है, शांति से जाइए, किसी से भी झगड़ा नहीं करना है। पेपर देने के बाद देखेंगे उसको, पहले पेपर देके आएंगे, हंड्रेड परसेंट पेपर में देके भी आएंगे, राइट। तो यहां रुकता हूं। Thank you so much guys for listening me, thank you so much and all the best.